हाँ जी, चलते हैं एक और क्वेश्चन पे। लास्ट क्वेश्चन अभी अभी हमने कंप्लीट किया है, इसमें थोड़ा सा एरर है, इसको मल्टीप्लाई ट्वेंटी था तो बस ट्वेंटी से डिवाइड करना ही था इसको, क्योंकि ये ऑलरेडी यूनिट के टर्म्स में था। मैं इसको थोड़ा करेक्ट कर देता हूँ, अभी समझा भी देते हैं, चिंता ना करें। ये ट्वेंटी हमारा क्या था, रुपीस में था, तो, तो हमें मल्टीप्लाई हंड्रेड नहीं करना, सीधा डिवाइड करना है, तो ये आ जाएगा सेवन फिफ्टी। बस ये थोड़ा सा चेंजेस है। चलिए सर अगले क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन की बात करें, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, कहता है प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो, यानी क्वेश्चन में आपको सर पीवीआर दे दिया और पीवीआर कहता है पचास परसेंट है, ठीक है, और PVR is equal to contribution होता है, ये पता है आपको, and margin of safety MOS दे दिया, एमओएस है दे रखा है आपको forty percent. You are required to work out net profit the break even point, आपको नेट प्रॉफिट निकालना है एंड ब्रेक इवन पॉइंट निकालना है अगर सेल्स आपका ये है तो। ओके, तो सर आपका सेल्स क्या है, सेल्स दे दिया इन्होंने दस लाख रुपए। तो सबसे पहले आपको ये बात समझना होगा, PVR is equal to contribution ratio भी कह सकते हो इसको, PVR is equal to contribution ratio. समझिए, सौ रुपए का सामान है, सौ रुपए के सामान में अगर आप अस्सी रुपए आप रखते हो वेरिएबल कॉस्ट, तो ट्वेंटी रुपीस क्या है, कंट्रीब्यूशन। यहाँ पीवीआर रेशो अगर निकालने को बोला जाए तो आप क्या करोगे, ट्वेंटी बाई में हंड्रेड इंटू में हंड्रेड, दैट इज ट्वेंटी परसेंट। तो आप समझ में आया, कंट्रीब्यूशन का रेशो और पीवीआर का रेशो ऑलवेज क्या रहता है, लगभग सेम। हम उल्टा ये भी कह सकते हैं variable cost. Sir variable cost क्या होता है हमारा, वेरिएबल कॉस्ट होता है हंड्रेड माइनस में पीवीआर रेशो। हमने पहले ऑलरेडी फॉर्मूला किया हुआ है, तो वो पहली वाली वीडियो में सारी बातें बताई है, ठीक है ना। तो सर यहाँ से अगर मैं माइनस करना चाहूँ वेरिएबल कॉस्ट, तो वेरिएबल कॉस्ट इजीली माइनस हो सकता है, क्योंकि हमें पीवीआर पता है, तो वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज निकाल सकते हैं, इधर निकाल देते हैं वेरिएबल कॉस्ट परसेंटेज हंड्रेड में से माइनस कर दीजिए पीवीआर का परसेंटेज, जो कि आ जाता है हमारा हंड्रेड माइनस में फिफ्टी, दैट इज फिफ्टी परसेंट का वेरिएबल कॉस्ट है। तो माइनस वेरिएबल कॉस्ट करेंगे, ये आ जाएगा पाँच लाख। तो सर कंट्रीब्यूशन क्या आ गया सर यहाँ पे, सर यहाँ पे कंट्रीब्यूशन आ गया पाँच लाख।
कंट्रीब्यूशन में दो चीजें जुड़ी होती है, एक जुड़ा हुआ होता है प्रॉफिट और एक जुड़ा हुआ होता है फिक्स कॉस्ट। कंट्रीब्यूशन का फॉर्मूला पता था ना, फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट। प्रॉफिट हमें तब तक नहीं हो सकता, फिक्स कॉस्ट ब्रेक इवन पॉइंट हमारा उतना ही होता है प्रॉफिट जितना फिक्स कॉस्ट होता है। अगर मैं ब्रेक इवन पॉइंट की बात करूँ तो सर ब्रेक इवन पॉइंट में हमारा हमेशा प्रॉफिट बराबर हो जाता है किसके, फिक्स कॉस्ट के। ठीक है, प्रॉफिट बराबर हो जाता है फिक्स कॉस्ट के। सर यहाँ पे हमें फिक्स कॉस्ट मिल जाए तो बात बन जाएगी, क्योंकि पहला प्रॉफिट भी निकाल पाएँगे। बट यहाँ पे क्वेश्चन ने कह दिया कि मार्जिन ऑफ सेफ्टी हमारा 40% है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी कितना है हमारा, 40%। इसको हम आगे लेके चलेंगे यहाँ वर्किंग नोट। सर इसका मतलब अगर हमारा सेल्स 10 लाख है तो 10 लाख में से 4 लाख मार्जिन ऑफ सेफ्टी होगा 40%, और 6 लाख वो सेल होगा जो कि होगा ब्रेक इवन पॉइंट। सर अभी बताया था आपको पहले कि हमारा जो सेल्स होता है इसके अंदर दो बातें जुड़ी होती है, एक होता है हमारा ब्रेक इवन पॉइंट वाला भी, एक होता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी। तो आपको पता है सर सेल्स कितने का था, 10 लाख, इसमें से पता है आपको मार्जिन ऑफ सेफ्टी वाला कितना था हमारा 40%, मतलब 4 लाख, तो ये कितना होगा ब्रेक इवन, 6 लाख का हमारा क्या है ब्रेक इवन पॉइंट। सर अगर आपको ब्रेक इवन पॉइंट पता हो और आपको पीवीआर पता हो तो फिक्स कॉस्ट बड़े आसानी से निकाल सकते हो। अगर आपको ब्रेक इवन पॉइंट पता चल गया, यानी मैं, चलो मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा पहले डिटेल में ले जाते हैं, इसको हटा देते हैं। सर आपने ब्रेक इवन पॉइंट बातों बातों में निकाल लिया, कितने निकले सर, 6 लाख। सर आपने यहाँ पे बातों बातों में M O S in the terms of amount भी निकाल लिया, कितने निकले, 4 लाख। यहाँ तक बात क्लियर है। अब चलो ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला ओपन करो। सर ब्रेक इवन पॉइंट होता है हमारा फिक्स कॉस्ट डिवाइडेड बाय, हालाँकि क्वेश्चन ने बोला ब्रेक इवन पॉइंट और नेट प्रॉफिट भी बताओ, तो ये नेट प्रॉफिट के लिए मैं कर रहा हूँ, डिवाइडेड बाय पीवीआर। ठीक है सर, ब्रेक इवन पॉइंट पता है, बिल्कुल सर पता है 6 लाख। सर एफसी पता है, नहीं पता जी। सर पीवीआर पता है, क्वेश्चन ने पहले ही बता दिया, तो 0.5 ले लो, इंटू 100 करो, चाहे ऐसे कर लो, इसको इंटू करोगे तो सर 3 लाख रुपए का आ गया हमारा एफसी। फिक्स कॉस्ट कितने का आ गया सर, 3 लाख रुपए का। अब क्वेश्चन ने पूछा ब्रेक इवन पॉइंट, तो ब्रेक आ, पूछा था नहीं पूछा था, you required net profit and break even. Break even point तो निकाल चुके हैं, इस सेल के ऊपर हमारा 3 लाख रुपए का, 6 लाख का हमारा ब्रेक इवन पॉइंट है। अब बात कर लेते हैं सर प्रॉफिट की। तो प्रॉफिट स्टेटमेंट के लिए हम एक काम करते हैं, इस वर्किंग नोट को थोड़ा सा साइड कर देते हैं, मिटा नहीं रहा, ओहो ये पूरे में जाएगा ये। एनीवेज मुझे थोड़ी सी जगह चाहिए। देखिए अभी आपको लग रहा होगा थोड़ा अजीब अजीब सर कैसे कैसे हो रहा है ये, लेकिन डेफिनेटली मैं आपसे कह सकता हूँ, मैं बता सकता हूँ आपको ये ऊपर क्यों आ गया। चलिए इसी इसी पोर्शन को लेते हैं, पूरा हो रहा है ये तो कोई नहीं, हम इसको शिफ्ट मार देते हैं ना, अब शायद फिर हो जाए वो। हाँ थोड़ा ऊपर ले जाते हैं इसको। ओके ओके सर, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। ओके विजुअल है, ठीक है। चलिए सर यहाँ पे निकाल के देते हैं इनकम स्टेटमेंट। इनकम स्टेटमेंट में सबसे पहले सेल्स, सेल्स है आपके, एक तो ये आंसर का पार्ट है, ये मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ। सेल्स दे रखा है आपको 10 lakh minus variable cost. Sir variable cost आपको पता है, परसेंटेज के टर्म्स में मैंने बताया कि वेरिएबल कॉस्ट होता है हमारा 100 माइनस में पीवी, तो 50% है, तो 50% के हिसाब से आप हिसाब किताब लगाते हैं सर, तो ये बन जाता है हमारा 5 लाख रुपए। इसके बाद हमारा आ जाता है कंट्रीब्यूशन सर 5 लाख रुपए, माइनस कर दो सर एफसी, एफसी है यहाँ पे 3 लाख रुपए जो हमने निकाला है। तो सर प्रॉफिट कितने का आ गया सर? सर प्रॉफिट आ गया 2 लाख का। एग्जामिनर का सारे जवाब हमने दे दिए, तो क्वेश्चन हो गया डन। तो यानी हमें क्वेश्चन को सबसे पहले पूरा समझना होगा, कहीं ना कहीं से आंसर आपका निकाला जा सकता है। बताइए इसके अंदर कोई डाउट अगर आपका है तो। किताब के अंदर बहुत अलग-अलग तरीके से किया जा सकता है, इसके आंसर कई तरीके से निकाले जा सकते हैं, लेकिन, लेकिन आपने सिंपली जैसे मैं करा रहा हूँ वैसे देखिए, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप भी बहुत सारे मेथड्स निकाल पाएंगे, ठीक है।